के आशर दोस्तों स्वाहद आप सभी लोगों का तो आज की स्क्रास के अंदर आज अपने इसरो का जो पेपर है जो दस-दो 2019 को था एलेक्ट्रीशन का उसको हलकरने वाले हैं अर्ब पिछली जो क्लास थी जिसके अंदर मैंने आपको सब्सक्राइब लुट रेयंग लुटे安ना है तो आप लोगोंको पुछ नहीं करना था एक बटा में 2000 इसको पूल से सब्सक्राइब आप। के बारे में बताया था कि आपको चार पांच बाते पुछी थी एक तो इसका इंपूट रिजिस्टेंस बूचे तो अनन्त होगा आउट पूचे तो सुन्या होगा और यह वोल्टेज कंट्रोल होगा यह आपका यूपईबी च Straw 2015 में भी पूचा गया था टीजी टू में और वोल्टेज कंट्रोल होगा और वोल्टेज सोर्स होगा और उस सवाल के अंदर जो क्योशन आपसे पूछा गया था वोल्टेज गयन पूछा था तो इसका वोल्टेज गयन जोगा वो क्या होगा अनंत होगा तो यह चार-पांच बाते ऑप्रेशन एंप्लिफायर के बारे में आप लोग यहां से याद रखेंगे इंपुट्र्जिस्टन क्या होगा ऑट्वट क्या होगा गया और किस प्रकार की डिवाइस थैं यहीं थैंस पेपर के अंधर आपकर पता देता हुंए तोटल जो परसनों की संख है वो असी है तो आप लोग द्यान से इसको देखना कि असी परसन होगे लेकिन आज अपने इस क्लास के अंदर जो हल करेंगे वो चालिश क्योशन करेंगे और कुछ मैथ के भी क्योशन आएंगे बीच में और वह भी मैं आपको सवलब करूँगा तो आप लोगों कोई आइडिया रहेगा कि इस रोज होता है वो किस प्रकार के क्योशन बूस्त है तो आए स्टार्ट करते हैं देखो आपको यहां दिखायागे इसमें परसनों की संग्यासी है तो एक चीज़ यह आप लोग याद रखेंगे इस रोगे जो पेपर होते है उनमें किसी पेपर में पचास क्योशन आते हैं किसी में साट आते हैं किसी में सी आते हैं किसी में सो आते हैं तो इसका कोई फिक्स पैटरन नहीं है यहां से ऐसे क्योशन भी करेंगे अभी तक आपने जो क्योशन पेपर किया था जिसके अंदर शाट क्योशन दें ऐसा क्य होगा तो distribution transformer आपने देखा वाँ जो आपके घरों के अंदर तो यूज्ज किया जाता उसके बारे में आपसे बूछा गिए तो इसको आपने देखेंगे तो चार सो पंद्रा पॉबलिक 200 यहां 440 आएगा तो इसका मतलब यह होगा कि यह जो वोल्टेज को क्या करेगा डाउन करेगा और इसकी रेंज भी आगर आप लोग देखें तो याद रखेंगे और यह जो वित्रन परनाली जोगी यहोगी तीन फे चार तार तो वित्रन परनाल होगी और इसकी वोल्टेज अगर रेंज पूछे जाए तो ग्यारा के भी प्राइमरी साइड होगी और स्केंट्री सेट 45240 क्योंकि यहां से आपको तीन फेज की सप्लाई मिलेगी और यहां से क्या मिलेगी सिंगल और ट्रांस्फार्मर अगर आप से प्रकार पूछा गय नियुत करेंदर दो पर हैं उप्रांस्फारमर के अंदर पावर्ड जोगी और स्केंटिम सेम्रेगी और दूसरा रहेगी फिलेगी इस को संट अगला तो यहां से देखो तो यहां आपको देखो तो यहां तो पहला आपको देखा है कि ट्रांस फार्मर्स होगा, वह कुलिंग का भी काम करेगा, हิंग है प्लस क्या करएगा इंत्वलेंग टीक कि लेकिन आपको चारा अप्षिन क्या दिए कि अलग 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 दिये कि साथ डिया तो आप क्योब करते हैं तो इस समय आपका इस question का जो right option रहेगा वो A रहेगा अगर इसके अंदर A और B दोनों दिया आता एक साथ दिया आता या A और B इस तरीके से दिया आता तो आप लोग यह जो होगा वो इस question को right answer करते हैं बिरेंस डेह को सिलिका ज़िए रखा जाता है उसका काम तो देखो मैं आपको पता देता हूं कि जब ट्रांस पार्मर में nemaz talk करेंगा तो यहांँ आपका बरीदर लगा होगा तो ये ब्रिदर तो काम क्या करेगा नमी को अलग करेगा ब्रिदर तो काम क्या करेगा नमी को क्या करेगा अलग करेगा तो नमी को अलग करने का काम पूछा तो ये करेगा और इस नमी को सोगने के लिए यहां इसके अंदर क्या करेंगे सिलिका जेली का यूज करेंगे फिर गुलाबी होगा या क्या हो जाएगा वाइट से कलर का हो जाएगा फिकी गुलाबी आपकी जो शेल्ट होती उसके जैसे हो जाती है तो यह नमी सोकने का ग्याम करेंगे एक उप्शन इसका क्रेक्टर रहेगा अगला वित्रन ट्रांसफार्मर में ट्रन रेश्यों सो दे रखा है प्राइमरी की करंड दे रहे है तो इस सो से यह सो डिवाइड हो जाएगा तो इसका मतलब यहां से आपका तो एक एंपर होगा वो क्या हैगा क्रेक्टर रहेगा तो एक एंपर इसका क्या रहेगा लिव्क उप्शा लेगा और लोगों को एसा सवाल में कलभी जो क्लास थी उसमें पूछा गया था जिसके अंदर आपको दो लिव्क यह प्राइमरी धारा को कम करने के लिए इसका इसका इस्तमाल गया जाता है तो सी उप्शन इसका क्रेक्ट रहेगा अगला क्योंशन है कि पॉल पिच आपको दे रखिए वह दस दे रखिए और कि दस द्रो यानि कि दस पॉल है इसके अंदर और जो पॉल पीज दे रहे हैं वो दो है और स्लोट की संग्या आप से बुचिए तो पॉल पीज दो त्रीके से निकाली जाती है एक तो आपकी स्लोट की संग्या निकाली जाती है नीचे आएगा आपका पोल की संक्या, इसके लावा यहां आपको चालक से भी दिया जा सकते है, चालकों की संक्या, बटा में क्याएगा पोलों की संक्या, आप अपने को स्लोट से बुचा गए, तो आपको पता है कि यह स्लोट का निकालना तो इन दोनों का आपस में क्या होगा, मल्टिपलाई तो इस क्योश्न का जो राइट अजो रहेगा वो क्या रहेगा 20 रहेगा कि चार पॉल टी जो मोटर ऐलेक्ट्रीकल डिग्री तो आपको मैंने एलेक्ट्रीकल डिगरी के बारे में बहुत चीजे बताई थी देखो तोड़ा सब देखते हुआ इलेक्ट्रिकल डिगरी जोगी उसका फार्मुला होगा एक्सवसी इंटू पॉलों की संग्या इसके अलावा एक्सवसी इंटू पॉलों की संग्या यह इसको क्या लेख सकते हो तीन सुसाथ इंटू पी बटा में दो तो भी गिनेंगे तो एक्सवसी इंटू क्याएगा पी एक बार गुमेगा तो उस समय आपका जो अंदर का जो ग्राब बनेगा यह एनवन के सबर्ग में यह एस वन के यह एंटू और यह अस्टू तो जब मसीन के अंदर आप लोग देखें तो इस तरीके साब के पास चार पॉल होगे एक पॉल से दूसरे पॉल तक जब यह आर्म के कितने साइकल उत्पुन होगे एक चकर के दोरा तो यहां इसका अंसर भी क्या था दो था इसके लाव एक चीज़ और याद रहेंगे और मेकेनिकल डिगरी जोगी उसके अंदर यह डिफ्रेस होगा और होती क्या यह तो आप लोग यह वाइंडिंग की या डिसी जनरेट हो ऑगा अगला क्योंशन है कि जो गरों दर सिंगल फेज मोटर होती हो किस प्रकार इंदर यह तो आपको पता है कि गरों में सिंगल फेज है तो सिंगल फेज इनक्शन मोटरी होगी और फिर आप देखरें कि इसके अंदर जो एक फेस को दो फेस में तोडने का काम करेगा वो क्या करेगा डुसरी बात रहेंगे इसके अधर जो प्रमानेट में प्रमानेंट के आप सिल्टर मोटर होती है ठीक है अब यहां से देखो इस question का जो right option आपका A भी किया जा सकता था और B भी तो अब उसके उपर depend करता है कि आप लोगों को क्या right option माना जाए वैसे अगर देखा जाए तो यह single phase motor होगी लेकिन इस काम जिए जो करेगी वो दो phase पर करेगी तो host है कि इसका option B भी माना जाए ठीक है तो यह जो आप लोग इसका option इसका क्रेक्ट करेंग एक बार और next time देखेंगे कि इसका option क्या किया गया था इसके अंधर इसलों ने क्या मना गया तो आपको next class के उसके बारे में मैं पूरा बताऊंगा 3 माना गया है कि कई परichaam तो देखो, commutator होगा, DC motor या DC आपका जो जनरेटर होगा उसमें यूज किया जाता है, और brushless DC motor में तो brush भी नहीं होते हैं, तो commutator भी नहीं होगा, और यहां single phase के अंदर तो use भी नहीं होते हैं, तो DC motor इसका क्या रहेगा, collect रहेगा, अगला आपसे पुछा कि इनवर्टर का प्यों क्या किया जाता है, तो inverter जो गई है, आपको पता है कि DC को SC में बदलने के लिए, और use किया जाता है inverter का, इस क्योंचन का यह option right होगा, और SC2 अगर DC पुछा जाए तो यह rectifier होगा, और इन दोनों के लिए पुछा जाए तो यह transformer का यूज किया जाता है, इसके लिए तो rectifier होगा, इसके लिए दोनों के लिए क्या यूज किया जाता है, अपना transformer, अगला क्योंचन देगें, अगला क्योंचन आप से पुछा गया है कि 230 वोल्ट है, बचास रटज बदर काम करने वाली सिंगल वेज इंडेक्शन वोटर है, बारा सो लिटर पानी को 30 मिनिट के उंचाई में पहुंचाती है, और जल को और अश्यों सिक्ति आपको पता लगाना है कि पंप करने के लिए ने कितना पानी चलाने कि उसने पतना मिनिट लिया, और मसीनी की जो दक्सता है, वो कितनी असी है, तो यहां आपने देखो किस तरीके जिसको काम करेंगे, तो सबसे बहले अपने को इसकी पावर निकालने पड़ेगी, और पावर आपको पता है, कार्या करने की दर क्यलाती है, और कार्या के ध्यानक ना, कार्या जोगा, MGH होगा यहां से, बटा में आए गटी, तो M का मान आप लोग क्या मानेगे, जो इसका दुर्यमान दे रखा, वो कितना है, 1200, जी, आप 10 ले ले लेना, नो पे डाट होता है, वैसे, 10 से कल्कुलेट कर लेंगे, तो अंस्वर इसके पास में आ जाएगे, और हाइट आपको दे रखा 30 मिटर, फिर आपको दे रखा 15 मिनट, इस इसकी जो पावर आगी, वो आपके आगी, 400W है, इसकी जो पावर होगी, वो क्या बाट होगी, 400W होगी, उसके बाद देखें इसके अंदर, अब आप लोग दकस्ता का फारूला लगाएं, कि एफिसेन्सी का जो फारूला जो होगा, वो क्या होगा, आउट्पूट बटा म तो आप लोग इन्पूट निकालेंगे तो इन्पूट कितना एगा तो इन्पूट निकालने के लिए आप लोग क्या गरेंगे चार्ट लेकर जाएंगे और इन्टू में क्या गरेंगे तो इसको गरेंगे तो यहां यहने कि मोटर का जो इन्पूट यहने कि इसकी जो अच्पी जो है वो कितनी है वो कितना है पांसो वाट अब इस पांसो वाट को अगर आप लोग अच्पी में चाहते हो तो आप लोग काम गया गरेंगे इस अच्पी को चाहने के निगालने के लिए आप लोग या करेंगे तो आप लोग इसका साथ से कम आएगा तो यह 0.65 ही आएगा तो यह साइद इतना ही आएगा यह 500 अगर आप लोग साथ से डिवाइड गरेंगे तो यह साथ साथ उन्चास और तो इसका मतलब यह पॉइंट 6 के सम्तिंग एगा तो सी ऑप्षिन इसका करेक्टर एगा अगला थर्मो स्टेट तो थर्मो स्टेट आपको मैं बता देता हूं कि जैसे आपका प्रेस हो गया या ओवन हो गया जो टेम्प्रेचर के कारण आप लोग जो यूज करते हो ठीक तो यहां धेक हैं इसके अलब थर्मो स्टेट का इस्तमाल लाव लेव डेस्टार में भी देख सकते हो इसके अंदर यूज किया जाता है कि ताब को गया गया नियंत्रित करने का काम क्या गया तो यहां देखों पहला प्षिन आपको दे रहा है वोल्टेंस का पता लगाने और ट्रेम ब्रेशर का नियंतरत करने ये नहीं होगा दूसरा भी नहीं होगा तीसरा की तामान का पता लगाने और उसको नियंतरत करने तो C option का क्रेक्टर रहेगा अगला ELCB, तो ELCB का पूरा नाम याद रहेगा, अर्थ लिगे, सर्किल ब्रेकर और दूसरा ये काम क्या करती है यह आपके रिए एक सेप्टी डिवाइस होती है जो इलेक्ट्रिकल शोक से आपको बचाती है और ऐसा क्योप्षिन जो था मैंने कल वाला जो पेपर करवाए था उसमें भी आपको देखने को मिला था इसक्योशन का यह उप्षिन इसके क्या अगर ऑफ हो जाती है तो उसके बाद विसके जो कॉंटेक्ट जो होते हैं वो उसी पोजीशन पर रहते हैं इसका मतलब आप लोग यहां से देखें इसका कौन सा उप्षिन राइट होगा तो यहां इसका सी उप्षिन आप गया रहेगा तो लेचिंग रिले कैसे रिले होत हैं अगला है ट्रांस फार्मर को किसमें रेट किया जाते हैं तो यहां अव्लोग ध्यारगना ट्रांस फार्मर को जो रेट किया जाता ओक केवीरे यानिकि कुंडली और जो संदारी तर्जोत है उसको रेट किया जाते हैं तो इस क्योशन का जो अधोप्स जो डृव को के बि Europy एमें रेट के आजातब है ज़ह सुए पदाइस को बारित के अंदर तीन फेश की आपरती उसकी प्रेकंश्य कितनी है तो आपके ज़े सिंगल फेज हो ज़े तीन फेज हो फ्रक्वेंसी आपके कितनी रहेगी वह हमेशा कितनी रहेगी पितास ही रहेगी तो एक उप्षन इसका क्रिक्ट था अगला क्योंक्षन आपको दिया गया है कि 10 ओम और 5 ओम का पर्तिरोदा वह समांतर में जोड़ा गया है और कुल धारा कितनी है 15 तो आपको 5 एंपिर वाले से धारा बतानी है तो इसको आप लोग 2-3 तरीके से कर सकते हो जैसे यह 5 ओम का हो गया और यह 10 ओम का यहां से जो करंट आ रही है वो कितनी है 15 तो अब आप लोग एक तो अनुपात वाले तरीके से बताता हूं जो मैथमाटिक तरीका है इसका यह एक होगा तो यह कितना होगा दोगा इसका मतलब धारा जो जाती है वो परतिरोद के वि गजनी है और टोटल यहां करंड कितनी है 15 तो तीन बराबर आप लोग किया करेंगे 15 और एक बराबर कितना हैगा 5 अब आपको 5 वाले में पूछा है तो 5 को 2 से मुल्टिपलाई कर देंगे तो 10 एंपिर आ जाएगा और दूसरे वाले में जाए तो 5 इंटो एक करेंगे तो 5 एंपिर तो पहला जो तरीका था वो इसका यह था कि आपको 5 वाले में पूछा तो इसका 10 एंपिर आइड ऑप्शन होगा दूसरा मेंदड आप लोग देखें इसका आप लोग यहां से टोटल वोल्टेज निकालने हैं यहां से आप लोग क्या गरें टोटल वोल्टेज जोड आप इस फार्मिले का यूज कर सकते हो तो उपर मैंने आपको गुणा कर दिया निचे मैंने क्या कर दिया जोड तो उपर गुणा करूंगा तो पचास आएगा निचे जोड गरो लोग तो टोटल वोल्टेज होगी सप्लाई वोल्टेज कितने आएगी 50 अगर यहां यहां से आप लोग किसी भी तरिके से जड़ेंगे तो दस वाला जो था उसके अंदर 5 एंपर की करेंट यह पांच वाले में दस से रिएगी तो आपका व्प्षेंज होगा वह उप्ष्ण होगा अगला क्योंशन है कि तीन फेज इंडेक्शन वोटर जो होती है जब उसको TOE4 सबलाही से जोड़ेंगे तो श्टाटर जोगा उसको आप लोग सिंग्रोनेस गती बोलेंगे उसका कि याद रखे और दूसरा कि जो गुमेगुआब इसको सिंख्रोनिस के गती का जाता है तो सी ऑप्शे हैं अगला कि तीन फेज की जो आप उरती है उसमें दो फेजों के बीश का एंगल कितना होगा इसके अलावा मैं इसका एक चीज़ और बता देता हूं आपको दो चीज़ें और बताऊंगा ध्याद से समझना इस चीज़ को और अपकी बार जो डिया बार से एक जाम होगा था उसके अंदर एक क्योशन पूछा भी गया था कि जैसे यह माले अपने पास कई अगर इसको एंगल के साथ दिखाय को इसकी जो वोल्टेज होगी वो भी यरो गी और इसका एंगलाएगा चिरो डिग्रि यह वाइज होगा यह 120 डिगरी पीछे चल रहे है तो इसको आप लोग या लिखेंगे वी आर माइनस यह आर फेज हो में दिखाएंगे इसको इस तरीके से और वी अगर आप लोग वी फेज के निकालोगे तो यह वी आर से जो चलेगा वो कितना डिकरी पीछे चलेगा यह माइनस का का 240 अगर आप लोग वाइस डिरेक्शन में गुम रहें तो इसको माइनस का 240 लिख सकते हो इसके लावा द्यारगना जो यह आपका वी फेज होगा अगर इधर से देखें तो 120 डिकरी के एंगल बनेगा तो एंटिक लोग वाइस देखेंगे तो इसको आप लोग क्या कर सकते ह कि बेसे भी आर की जो बनेंगे वह ये बनेंगी वाई वाली की जो बनेंगी वह वी आर से कितना डिगरी पीछ एंग 모든 और अगर आप लोग देखें वी जो इपिश होगा यह अगर इदर से जारगना थोड़ा साम आपको और बता देता हूं इसकी अगर ताक्षणिक समिकन ले तो वी आर की जोगी वोगी इम साइन ओमेगा टी वाई फेस के अगर आप लोग निकालेंगे तो यह 120 डिगरी पिछे चलेगा और बी फेस के निकालें तो इम साइन ओमेगा टी माइनिस क्याएगा 240 यह प्लस का 120 भी लेक सकते इसको तो इस तरीके से तीनों की ताक्षणिक समिकरन बनेगी और ताक्षणिक समिकरन में ने एक वीडियो भी बनाई थी तो वह आप लोग देखें थोड़ा सा आप लोग ध जाम जोगा उसको क्रेक कर सकते हैं तो इस क्योशन के अंदर आपको दो से तीन बाते एक्ष्टा मिलिए तो आप लोग थोड़ा से इसको नोट भी करें अगला क्योशन देखें कि ऐसी सप्लाई है और वोल्टेस रोट स्रंखला की रूम में जुड़ा एक संदारी तरह औ और और संदारी तरह दोनों सरीज में जुड़े हैं संदारी तरह्यार वोल्ट प्रति रोपार वोल्ट यूत्लणा में धाटधी तो इसका मान देखो किस तरिके से निगलेंगे तो सबसे पहले इन दोनों के अंदर जो सेम रहेगी वह करेंट रहेगी यह करेंट होग और तो आप लोग ऐसी ट्योरी एगर आप लोगों को पता तो उसका फेजय डाइग्राम जो बनेंगा आर सी सरी सरीकिट का वह ऐसा ही बनता है अब आपको दिया गया है कि प्रतिरोद के आर पार जो वोल्टेज वोल्ट की संदारीतर पर जो वोल्टेज है वो प्रतिरोद की वोल्टेज याने कि यह वोल्टेज है प्रतिरोद की वोल्टेज की तुन नामे थीटा गुण पस्ट गामी है याने कि यह वी सी जो यह थीट पूरा माइनस नहीं आएगा तो यह उप्षिन इसका क्या रहेगा क्रेक्टर रहेगा अगला क्योंशन है कि दस घंटे के अवदी में दो सो वाट के और चार दो सो वाट के तो पूब की उर्जा तो किलो वाट घंटा के अंदर अगर आपको निकालना तो वाट इंटू क्या करेंगे घंटा करेंगे और बटा में क्या कर देंगे हजार कर देंगे वाट देगो दो सो वाट है इसका अगर निकाले सो वाट के दो है तो यह दो सो वाट हो जाएगा और चार वाट के दो और दस गंटे तक चल रहे हैं तो गंटे की जिए दस लिखेंगे और अजार से डिवाइड करेंगे तो 10 kw जिसका क्या होगा राइट अगला है कि तीन जो सेल हैं वो दो गोल्ट के और इनके आर पार एक ओम का परतिरो एकिलों का परतिरो स्मान्तर में जोडा गया है तो अपरतिरों से बेहने वाली ढर अमान क। तो यहाँ सब से नहीं कहले सेल ओगा थो दो वोल्ट सेल सब्सक्राइड निखी और यह सबी दो वल्ट दे रहे हैं और आपनेहे मित्सका निखेंगा थे इनक वो कितनी होगी वो 2 होगी तो आई का मान निकालना तो विये बोन में क्या करेंगे आर करेंगे और वल्डेस का मान अगर आप लोग देखें दो होगा रिजिस्टेंस का मान एक किल्लो है मतलब दसकीबा और तीन होगा उपर जाएगा तो यह माइनस यानि की मिली बनेगा और दो मिली अंस्वर्ज होगा इसका क्रेक्ट होगा अगला क्योशन है कि एक परतिरोध को किसी वोल्टेस तो से जोड़ा गए यदि वोल्टेस को दूगनी कर दी जाए तो उस परतिरोध में 20 शक्ति क्या होगा तो पावर्ज होगी है किसी परतिरोध के अंदर वो 20 स्केर बटा में क्या होगा अगर आप लोग वोल्टेस को दूगना करते हो वोल्टेस को क्या करोगे दूगना करोगे दो का स्केर कितना हो जक़ाएगा चार तो इसका मतलब वुच कितनी हो जगी चार गुणि हो जएगी तो इस क्योशन का जो राइट ऑप्सिन रहेगा वो कह रहेगा भी अगला क्योशन का भी अच्छा देखर लोड को वहन करने वाली 3 फ्य सप्लाई में शक्ति और शक्तिक उना दोनों का मापन करना है तो कम से कम बाट मेंटर कितने चाहिए तो यह क्योशन पहले भी पूछा गया था आपके पता नहीं कौन से जामें याद नहीं मुझे तो आपको पावर भी चाहिए और पावर फेक्टर भी चाहिए तो आपने यह फार्मला पढ़ा होग इस तरीके से तो यह यह जो फार्मला जो होता है यह दो वाट मेंटर वीधिय के अंदर यूज़ के आ जाता है जिस今े अंदर आप लोग संथलीडल्श कर सकती हो ढोंसे सुना डील्टा यह बीस एसे अनल जइण में भी बूछा गया था आपके लाइन में भी पूचा गया था आई टेए की जो समेश्टर प्रणाली थी उसमें भी ये क्योश्ट पूचा गया था कि कौनसी जो दो वाड मेटर वी दिए उसका इस्तमाल किस के अंदर करेंगे तो स्टार डेल्टा दोनों में कर सकते हो एक और जो तीन वाड मेटर तो इसका इस्तमाल केवल आप लोग में कर सकते हो और इसका मैंने कारण आपको वीडियो उसमें देखे उसमें पुरा बत है है तो इस्ट्रेंटर आपकर यहां से देखें पावर और प्रं निवहें होग nettion उसक्ता होगी तो इस ड॑ राइट ऑप्षिन रहेगा वह दो रहेगा अगला क्योंशन आपको दिया गया कि कार जो है वह साढ़े चार गंटे के अंदर 108 किलोमेटर चलती है तो कार की गती क्या होगी तो कुछ नहीं करना किलोमेटर परती गंटा चाहिए तो किलोमेटर चाहिए तो आप लोग इसका मेरे को क्लेक्ट ट्रन्सफर बताएंगे क्या रहेगा तो इसका 45 चाहिए चप्षण के लिप समयेगा तो आप लोग चेक कलना तो इस योशन का आप लोग मुझे राइट अंसर जोगा कमेंट बक्स में कमेंट करेंगे अगला मान दारा भी छिष्थीर सुन्ने भा इर्ए कि स्थिति मीं तिरी न को हुझा जिसके अंदर यहां लिखा हो और यह जिरो लिखा जब पुर्न भी छ्फ़ुऑ हो तो यह आएगा जब दारा ंस इसे दारा कि ना जब सुन्नीज़क्षण तो पर रूंत पर यहां अनन्त लिखा हो यह जिरो लिखा होगा तो यह स्रीज टाइब o meter है और अगर आप लोग शंट देखेंगे तो यहां जीरो होगा रहां क्या होगा अनन्त लिखा होगा और यह शंट वाला आपका नोड़ा मेटरों के अंदर 217 में पूछा भी गया था इसके अलावा जो अपका जो मेगर मेटर होता है उसकी जो स्रचना अगर पूछी जाए तो वो स्रीज टाइप मेटर के समान होती है पेमाना जोगा है अगला क्योंशन है कि 200 वोल्ट का एक 200 सुरी बीस ओम का प्रतिलोद है अजार माइक्रो फेरड है एक स्विच द्वारा पांच वोल्ट की डिसी सप्लाई से स्रंकला में जुड़ा गया है स्विच को बंद करने के स्थितिय में धारा क्या होगी है तो देखो इस तरीके से यह अब आप लोग यह मैं सोच लेना कि संदार ही तरह अगर जुड़ा है तो वो जो डिसीप रोपर स्रिक्ट की तरह करेगा लेकिन जब स्विच ओन या ओफ होता उस समय जो क्याप से ट्रोगा यह काम करेगा तो यहां देखें आप लोग कि इस समये जब स्विच को बंद की रहेंगे तो इसका वरोद क्या होगा यह सोट सर्कृट की की तरह काम करेगा तो है तो बीस उमिटरो से तो निकालना है तो आई बराबर जोगा वह यह पुर्मियार होगा वोल्डेस कामान अगर आप लोग यहां देखें तो पांच है और रिजिस्टेंस कामान 20 है तो एक बटा में चार करेंगे तो पॉइंट 25 इसका आपको मिलेगा वो क्रेक्ट अंसर मिलेगा अगला क्योंचिन है कि 200 टर्न प्राइमरी में सकेंड्री में 50 है और प्राइमरी की वोल्डेस दो चारिस है तो आपको निकालनी तो आप लोग यहां से क्या किरेंगे यह एंट 2 बटा में एन 1 और एट 2 बटा में इवन का फार्म्ला यूज करेंगे अ्ट 2 का मान आपको दिय निकालना के तो इसको बाइड करें तो यह चार पर जाएगा और यह 240 आयेगा अगला दिए अगया है कि दो ओम परतिरोद है और एक ओम का स्रंखला में जोड़ा गया है, 6 वोल्ट का एक्सेल है, और दू ओम का जो परतिरोट है, कितनी पावर कपत करेंगा, तो power निकालने के लिए पी बराबर आप लोग i square R से कर सकते हो इस तरीके से हैं ये एक ओम का माल लेते हैं ये दोम का माल लेते हैं और इनको जो supply दीगी है वो 6 वड़ तो current का मान अगर आप लोग निकालेंगे तो V बटा में R करेंगे तो 6 बटा में 3 करेंगे तो 14 का जो मान अगला क्योंशन है कि जब दो समान पर्तिरोदों को स्रंखला में जोड़ा जाता है तो प्रभावी पर्तिरोद आरवन आएगा श्री और समांतर में जोड़ा जाएगा तो आरवन और रडू का अनुपाची है तो देखो इसका मैं एक सिंपल मेथल बताता हूं कभी भी आप आप चाहिए तो आर श्रीज जो का बराबर एंड स्केर इंडू क्या कर सकते हो आर समांतर या आप लोग दो पर्तिरोद मानके किसी भी वेल्यू के मानके कर सकते हो तो अब आप लोगों को यह जो मेथल बता रहा हूं यह जब आप लोग उसका अंदर यूज करेंगे के अ कि कर देब्स करेंगे को कि एक श्रीज के अंदर दोग बटन होम एक तो पर्तिरोदों की सइपाइब कि दिश्यूटि इसका क्या रहेगा नेट करेगा एक को कि श्रीज के अंदर जोगा वो एंस फार्मला यात रहें और स्केर गुणा में होगा क्योंकि स्रीज के अंदर जिस्चेंश होगा वो क्या होगा ज्यादा होगा तो आरस उपर आजएगा और नीचे आजए अंसकेर बटा में और अगर आप लोग देखें तो यहां वो अगला क्योंशन है कि रजिस्चेंस आप वो दिया गया है यानि कि आपके लेफ्ट टू राइट जोगा वो दे रहा है पहला रंग है पिला तो बिबी रोह से अगर आप लोग देखें तो जीरो एक दो तीन और चार पिला जो आएगा वो चार पर आएगा तो आपको अगला क्योंशन आपको दिया गया है कि 5 ओम का पर्तिरोध शोट हो गया है तो A और B के बीच का प्रभावि परतिरोध क्या हुआ होड़ा अगर यह परतिरोध सोट हो जाता है तो आप लोग पता है कि जब यहां से करेंट जो आएगी तो वो करेंट जोगी वह इस एक थीस्टेंस में नहीं जाएकि क्योंकि short होने के बाद में इसbalance का कोई मतलद नहीं है तो इसका मतलब यह पूरा circuit इस तरीके से बनेगा और यह short हो चुक है इसका मतलब इसकी value नहीं मिलेगा अपको तो इसका मतलब एक कौम इसका ग्यारे गाट टांस हो रहेगा अगला क्योंशन है कि जब आप लोग देखें कि अनुप्रिक्त ऐसी वोड़ता आवरती बढ़ाने पर प्रतिकात कैसे बढ़ेगा तो एक्स सी एक्सल का मान जो आपको पता है फारूला टू पाई एफल होगा और आपको पूछा है कि प्रेरक प्रतिकाज होगा वो आवरती घुषब आपको परफिकी के बढ़ने पर कैसे बढ़ेगा एक्सल समान उपाती ज्यांव ओगा एक्सल इस तरीके से बढ़ेगा तो रहा ये था इस लेगा है अगला क्योशन है जो हई वॉल्टेज की की जो wanna बिलेंज होती है उसके अंदर जो 7 मटिरियल जो था वो किस तरीके का यूज किया जाता है वो पिंधेन च्ट का यूज करेंगे इसके न क्योशिंट यूज करेंगे इंपरเฟ्शर में पेर यूज करें हुआ आप लोग जुरूर इनके अंदर करके बताएं मुझे यह मैट्रिक्स का क्योंशन है और मैट्रिक्स आपको दे रहे हैं एभी गामान तीन बटा में एक और दो बटा में जीरो है तो मैट्रिक्स कैसे अलगी जाती है यह दो इसके साथ में मल्टिप्लाई होगा तो दो एक्स तीन वाई के साथ मल्टिप्लाई होगा तो तीन वाई फिर एक एक्स के साथ मल्टिप्लाई होगा तो एक्स और दो वाई के साथ मल्टिप्लाई होगा तो दो फिर दो जोगा वह यह चार के साथ मल्टिप्लाई होगा तो चार दुनी आठ और तीन दो के साथ होगा तो माइनस काच है, फिर एक जोगा वो चार के साथ होगा, और दो जोगा फिर माइनस दो के साथ होगा, तो यह चार, इसका मतलब इस मैट्रिक्स को अगर आप लोग देखें, तो जो आपके मैट्रिक्स बनेगी, वो दो एक्स प्लस तीन वाई, और एक्स प्लस दो वाई, य siinä हैं अगर यहां दो नहीं ये घलाजिघान किए यह जीरो नहीं नहीं आता इसका मतलब आपने गलत काम किया याने गलत आप ने इसका है करें और और एक स्था स्थार powinien अगर चोपके पास hacks leirs के पास कह cinnamon 2 आहीं इसका माहना आएगा तरी लिसका माना कितना है अब आपके पास दो समय किरने हैं इनको कैल्किलेट करने इसको 2 से मट्टिपलाइक कार देते हैं और इसको क्या करेंगा मांड़िय and you mean य का मान आएगा माइनस का बनाएगा अब आदो कम गयागरें किसी भी सम्ये किरन के अंदर Wाइगा मान माइनस का एक रखें क्योंकि माइनस का एक वाले आपके पास दो अप्शन है तो पहली सम्ये किरन जो थी वह 2x PLUS 3y बराबर जो था वो 3 ता अगर मैं यहां y कामान minus 1 रखूंगा तो यह जो value होगी भी minus की 3 आएगी और यह 3 उदर जाएगा तो plus का क्या हो जाएगा 6 और 2x बराबर 6 होगा तो x कामान कितना हैगा 3 तो इसका मतलब यह 3 और minus 1 किसका क्या रहेगा correct answer रहेगा अगला inductance की कई क्या है तो inductance की काई जो होती है एक तो आप लोगों ने पढ़ा होगा henry होगी दूसरा जगोगी इस तरीके से होगा तो e बराबर जोगा minus l di बटा में dt होगा और यहां minus का जो चिन है यह उसको lens के नियम को परदरशित करता है तो अब आपको l का मान चाहिए तो e into क्या करेंगे dt बटा में क्या करेंगे जो i वाला भाग इसको भाग में लेएंगे e का मैं कि अएक क्या होगा will वौट होगा सम्मेगा चोगा वह सेकंड होगा और current की एक अपने बात ा gevह but चार उप्षन में देखे कौन सा राइड Εन सरह आ पहला नहीं होगा और दूसरा ईसका दूबह आप्षन इसका क्या रहीगा गर्रे knots अ तो यहां इसका जो आउटवट होगा वो राय्म टाइब क्या है वह आप लोगों को जो होगा यह साधीश्च नहीं पड़ा होगा यह आप लोगों IT साइध नहीं पढ़ाओगा तो इसलिए आप लोगों नहीं पढ़ा तो आप लोगों बस याद रखें इसका रेंप टाइप इसका आउटपूट होगा अगला आपको दे रखा है कि सिक्रमान है 220 वोल्ट और आरमस मान आपसे पुछा गया है कि इसका मतलब यह उप्शन नहीं होगा दूसरा देखें विएम वट्रा में रूट टू कर देंगे तो यह 220 इंटू बाग में गया है कि दो रूट टू अगर मैं इस रूट टू को उपर नीचे गुणा कर देता हूं तो कोई फरक नहीं पड़ेगा और यह रूट टू रू समिक्रणों पर क्योशन करवाई थे मैंने आपको बताए था तरीके से इसके ऑप्शन मिल सकते हैं तो यह आज की जो क्लास थी जिसके अंदर मैंने आपको 40 क्योशन करवाई है वीडियो कैसी लगी वीडियो के बारे में जरूर कमेंट करेंगे वीडियो को लाइक करेंगे शेयर करेंगे इसके लाव जो मैंने दो वीडियो और डाली वो भी आप लोग देखेंगे इताली से आगे वाले जो क्योशन होंगे वो अपने करेंगे नेक्स टाइम यहने कि कल की क्लास में करेंगे तो मिलते हैं धन्यवाद जैन जैवारत